नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी लोग का। दोस्तों आप सभी लोग का मार्क्समैन का Bihar daroga का सेट चलाया जा रहा है। अभी क्या है कि आपका इतिहास का सेट और आपका यहाँ पे राजनीति यानी संविधान का सेट कंप्लीट हो गया है। आप सभी लोग का यहाँ पे भूगोल का सेट स्टार्ट हो गया है। अभी हम देखेंगे यहाँ पे भारत का भूगोल। आज का सेट नंबर देखा जाए तो सेट नंबर आपका टू होने वाला है। इसके पहले का सेट नंबर वन अपलोड कर दिया गया है, सभी का प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप वहाँ पर जा करके सारा प्रैक्टिस सेट देख पाएंगे। ठीक है, तो चलिए आज का हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। आज का वीडियो आ, सेट नंबर टू है, इसमें आपको टोटल सौ क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कोशिश कीजिएगा कि आपका यहाँ पे सत्तर प्लस क्वेश्चन सही हो। तो चलिए आज का पहला प्रश्न क्या है कि भारत की तटरेखा की कुल लंबाई लगभग कितनी है। भारत की तटरेखा की कुल लंबाई लगभग देखा जाए तो यहाँ पे आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर हो जाएगा। पहले का उत्तर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है। देखिए इस बुक में कुछ कुछ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा गलत दिया गया है, यानी रॉन्ग है आंसर, तो उसको सही करना पड़ रहा है। लेकिन बाई the way का question by the way mistake से छूट जाता है, तो आप सब लोग क्वेश्चन बता दीजिएगा, मैं आपको आंसर बता दूंगा। ठीक है, तो इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, गुजरात सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं। भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हुए हैं, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नौ राज्य हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए अभी क्राउन का मास्टर वीडियो अपलोड कर दिया गया है मध्यकालीन भारत का। देखिए आप सभी लोग को मैं कोशिश कर रहा हूँ जितना हो सके मास्टर वीडियो अपलोड कर दूं ताकि एग्जाम से पहले आप रिवाइज कर लें और वहां से आपका अगर कोई भी क्वेश्चन बने तो आप वहां से अच्छा खासा रिवीजन कर पाएंगे। अभी जो आपका सेट आएगा, अगर दो चार दिन पाँच दिन जब, जब भी आपका आएगा तो प्राचीन भारत का आ जाएगा, क्योंकि प्राचीन भारत का आपका टॉपिक छोटा है, मध्यकालीन का थोड़ा सा हो गया है, तो आधुनिक भारत का थोड़ा सा टॉपिक बड़ा है, तो उसको मैं जल्दी ही कंप्लीट करूँगा। तो चलिए आज का क्वेश्चन देखते हैं कि प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नाम सूचना सूचक था किसका। रत्नाकर नाम सूचक था किसका, तो यह था हिंद महासागर का। क्या हो जाएगा, हिंद महासागर का। अगला प्रश्न है कि तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का तट का नाम पूछा गया है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोरोमंडल। क्या हो जाएगा, कोरोमंडल आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे केप कमोरिन के नाम से जाना जाता है? केप कमोरिन के नाम से भी जाना जाता है, बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो सही आंसर आपका सी हो जाएगा, कन्याकुमारी। क्या हो जाएगा, कन्याकुमारी आपका सही आंसर हो जाएगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सैंडल पीक। याद रखिएगा सेवन का आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। अंडमान व निकोबार कौन से द्वीप समूह में स्थित है?
तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बंगाल की खाड़ी में द्वीप समूह। याद रखिएगा बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या कितनी है? द्वीपों की संख्या पूछा गया है कितनी है, तो 222 है। याद रखिएगा 222 आपका सही आंसर हो जाएगा। 10 डिग्री चैनल पृथक करता है किस आ, कौन से द्वीप को, या श्रीलंका, म्यांमार वगैरह जो भी है, तो इसका आंसर याद रखिएगा अंडमान को निकोबार द्वीप से पृथक करता है। टेन का आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। बैरन द्वीप अवस्थित है, बैरन द्वीप पूछा गया है अवस्थित है, तो ये आपका हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में। याद रखिएगा बंगाल की खाड़ी में हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है, बताइएगा श्रीहरिकोटा द्वीप जो अवस्थित है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुलिकट झील के समीप। याद रखिएगा सही आंसर आपका यहाँ पे बारह का सी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राम सेतु शुरू होता है कहाँ से? राम सेतु जो शुरू होता है ये आपका धनुषकोडी से शुरू होता है। उत्तर आपका तेरह का ए उत्तर हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करते चलिएगा, क्योंकि लाइक करेंगे तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, क्योंकि आप सब लोग मिल के सपोर्ट करते हैं तो सही लगता है कि वीडियो आपको सही समय पर प्रोवाइड किया जाए। अगला प्रश्न है कि लक्षद्वीप कहाँ पर स्थित है? लक्षद्वीप देखा जाए तो आपका अरब सागर में स्थित है। कहाँ पर? अरब सागर में। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रवाल द्वीप है? निम्नलिखित में से कौन सा एक आपका प्रवाल द्वीप है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लक्षद्वीप। क्या हो जाएगा? लक्षद्वीप आपका सही उत्तर हो जाएगा। लक्षद्वीप टापू अवस्थित है। लक्षद्वीप जो टापू है आपका वो कहाँ पर अवस्थित है? तो आपका दक्षिण पश्चिम भारत में। ऑप्शन आपका सोलह का ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि द्वीपों का समूह लक्षद्वीप है। द्वीपों का समूह जो है आपका लक्षद्वीप देखा जाए तो प्रवाल उत्पत्ति का है। ऑप्शन आपका सत्रह का ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो सही आंसर आपका सी हो जाएगा छत्तीस। याद रखिएगा छत्तीस आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है? तो सही आंसर याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा मिनिकॉय। क्या हो जाएगा? मिनिकॉय आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप भारत एक यानी भारत एवं श्रीलंका के मध्य में है? तो सही आंसर आपका रामेश्वर हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। एक द्वीप पर निर्मित भारत का बड़ा नगर पूछा गया है। एक द्वीप भारत पर निर्मित भारत का बड़ा नगर देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी मुंबई है। क्या हो जाएगा? मुंबई है। अगला प्रश्न है कोरी क्रीक स्थित है। कोरी क्रीक यानी निवेशिका स्थित है, तो यह आपका स्थित है कच्छ के रण में। याद रखिएगा कच्छ के रण में, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। सर क्रीक विवाद किन दो देशों के मध्य है? सर क्रीक विवाद जो है ये आपका भारत और पाकिस्तान के मध्य में है। उत्तर आपका विवादित देखा जाए तो भारत पाकिस्तान हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लातूर किस प्रांत में स्थित है?
लातूर जो है ये आपका महाराष्ट्र प्रांत में स्थित है। ऑप्शन आपका 24 का बी उत्तर हो जाएगा। पाट अंचल, याद रखिएगा पाट अंचल अवस्थित है, पाट अंचल अवस्थित है झारखंड में। कहाँ पर? झारखंड आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? भारत का कोहिनूर कहा जाता है तो ये आपका कहा जाता है आंध्र प्रदेश। क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश आपका सही उत्तर छब्बीस का हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मणिपुर का अधिकांश धरातल पूछा गया है। मणिपुर का अधिकांश धरातल, तो सही आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, पर्वतीय। क्या हो जाएगा? पर्वतीय हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मणिपुर में कुछ लोग लटकी हुई गाद से बंधे अपृत्न और सड़ती वनस्पति के तैरते हुए द्वीपों पर बने हुए मकानों में रहते हैं। इन द्वीपों को क्या कहते हैं? इन द्वीपों को हम क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, फुमडी। क्या हो जाएगा? फुमडी आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्नाटक सही आंसर हो जाएगा। भारत में सिलिकॉन वैली स्थित है। भारत में सिलिकॉन वैली जो स्थित है ये आपका बंगलुरु में स्थित है। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है कौन सा भाग? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है कौन सा भाग? तो ये आपका पंजाब का भाग सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न राज्यों में से किसका क्षेत्रफल सबसे कम है? यहाँ पर क्षेत्रफल के हिसाब से उत्तर बताना है, तो सही आंसर आपका डी हो जाएगा, तमिलनाडु। याद रखिएगा तमिलनाडु आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य पूछा गया है। क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य देखा जाए तो राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र हो जाएगा। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे छोटा है? सबसे छोटा पूछा गया है तो सही आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत का लगभग 30% क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। तीन राज्य कौन सा है? तो तीन राज्य देखा जाए तो आपका राजस्थान, मध्य प्रदेश और आपका महाराष्ट्र हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल में बारहवां राज्य कौन सा है? तो बारहवां राज्य पूछा गया है तो आपका उत्तर डी हो जाएगा, बिहार। क्या हो जाएगा? बिहार आपका सही उत्तर हो जाएगा। असम कुल मिलाकर के कितने राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा हुआ है? चलिए बताइएगा। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सात सही आंसर हो जाएगा। निम्न नगरों में से माध्य समुद्र तल से किसकी ऊंचाई अधिकतम है?
करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा बंगलुरु, याद रखिएगा बंगलुरु। कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल आपका सही आंसर हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश राज्य एक अलग राज्य बना तब उसकी राजधानी कौन सी बनी? तब उसकी राजधानी कौन सी बनी थी? तो उसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन चालीस का देखा जाए तो आपका बी हो जाएगा करनूल, याद रखिएगा चालीस का बी उत्तर हो जाएगा। देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? तो सबसे अधिक जिले सभी को पता है उत्तर प्रदेश में करीबन 75 जिले आपको यहाँ पे 75 जिले देखने को मिलेगा। गुजरात की राजधानी कौन सी है बताइए? गुजरात की राजधानी देखा जाए तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी गांधीनगर। क्या हो जाएगा? गांधीनगर। अगला प्रश्न है कि राजस्थान की राजधानी कौन सी है? राजस्थान की राजधानी देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जयपुर। क्या हो जाएगा? जयपुर। अगला प्रश्न है कि ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? सभी को पता है ईटानगर देखा जाए तो आपका चौवालीस का उत्तर आपका अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है? सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है तो 45 का सही आंसर आपका बंगलुरु हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक सेकेंड, अगला प्रश्न है कि ओहो, भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है बताइए? अभी तो आ, इसका आंसर आपके यहाँ पे देखा जाए तो सी हो जाएगा, आठ यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अगला है कि निम्न में से एक केंद्र शासित क्षेत्र नहीं है, केंद्र शासित क्षेत्र नहीं है तो 47 का सही आंसर आपका त्रिपुरा हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अभी तो जम्मू कश्मीर को भी आप मान सकते हैं, वो भी आपका नहीं है, ठीक है। लेह राजधानी है, लेह राजधानी है तो 48 का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी लद्दाख का। क्या हो जाएगा? लद्दाख आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? इनमें से पूछा गया कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा गोवा। क्या हो जाएगा? गोवा। उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाया जाता है? प्रजातीय समूह पाया जाता है तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, मंगोलायड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मंगोलायड आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति प्रोटो ऑस्ट्राइड प्रोटो प्रोटो ऑस्ट्रेलायड प्रजाति से संबंधित है? तो सही आंसर आपका इक्यावन का सी हो जाएगा, संथाल। क्या हो जाएगा? संथाल आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में जो एकमात्र मानवाभ कपि पाया जाता है वो आपका कौन सा है? तो उसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, असम का श्वेतभो गिबन हो जाएगा।
कौन सी जनजाति दिवाली को शोक का, शोक का त्यौहार मनाती है? तो इसका उत्तर आप सभी लोग याद रखिएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा थारू। क्या हो जाएगा? थारू आपका उत्तर हो जाएगा। थारू लोगों का निवास कहाँ पर है? जो थारू लोग होते हैं वो कहाँ पर निवास करते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तराखंड। यहाँ पे चौवन का बी दिया गया है, एक सेकेंड, चौवन का बी दिया है उत्तराखंड। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्न में से कौन धौलाधर श्रेणी के क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गद्दी। क्या हो जाएगा? गद्दी आपका सही उत्तर हो जाएगा। गद्दी लोग निवासी हैं, गद्दी लोग निवासी हैं तो हिमाचल प्रदेश के, क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश का उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। संथाल निवासी हैं, बताइए, संथाल निवासी हैं तो पूर्वी भारत के, क्या हो जाएगा? पूर्वी भारत के, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। ऋतु प्रवास किया करते हैं, ऋतु प्रवास किया करते हैं तो अंठावन का सही आंसर आपका ये हो जाएगा भूटिया। क्या हो जाएगा? भूटिया आपका सही उत्तर हो जाएगा। बोडो निवासी हैं, बोडो निवासी हैं तो 59 का सही आंसर आपका गारो पहाड़ी के, क्या हो जाएगा? गारो पहाड़ी के, याद रखिएगा। गारो जनजाति पूछा गया है, गारो, खासी, जयंतियाँ तीनों हैं तो याद रखिएगा ये आपका मेघालय से संबंधित है, गारो, खासी, जयंतियाँ। अगला प्रश्न है, खासी एवं गारो भाषा बोलने वाले जनजाति पाई जाती है, तो अभी मैंने आपको बताया गारो, खासी, जयंतिया ये आपका मेघालय में पाए जाते हैं, तो ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? केरल में पाई जाती है तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए चेंचू। क्या हो जाएगा? चेंचू आपका उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो सबसे बड़ी जनजाति पूछा गया है भारत के, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी गोंड आपका उत्तर हो जाएगा। टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है, टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नीलगिरी की पहाड़ियों पर। याद रखिएगा चौंसठ का उत्तर आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित जनजातियों में से कौन बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टोडा। टोडा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक जनजाति जो सरहुल त्यौहार मनाती है वो आपका पूछा गया है। एक जनजाति जो सरहुल त्यौहार मनाती है तो आप सभी लोग याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा मुंडा। क्या हो जाएगा? मुंडा आपका सही उत्तर हो जाता है। उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है, उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो 67 का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा जौनसारी। क्या हो जाएगा? जौनसारी। भील जाति कहाँ पाई जाती है बताइए? जो भील जाति है वो आपका कहाँ पर पाई जाती है? तो ये आपका महाराष्ट्र में पाई जाती है। ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सहरिया जनजाति के लोग कहाँ के निवासी हैं? सहरिया जनजाति के जो लोग हैं वो कहाँ के निवासी हैं? तो ये आपका राजस्थान हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा।
निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ सोमपेन जनजाति पाई जाती है? बताइए। सोमपेन जो जनजाति है ये आपका निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। सेवेंटी का उत्तर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेश में से औंज जनजाति के लोग किस किस में रहते हैं? औंज। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह हो जाएगा। 71 का उत्तर आपका ए हो जाएगा। भारत की सर्वाधिक आर्द्र जनजाति पूछा गया है। भारत की सर्वाधिक आर्द्र जनजाति देखा जाए तो आपका उत्तर बी हो जाएगा, जारवा। क्या हो जाएगा? जारवा आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि झूमिंग करते हैं। झूमिंग याद रखिएगा, 73 का सही आंसर आपका खासी हो जाएगा। खासी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। हिंदी के पश्चात कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? हिंदी के पश्चात कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बंगाली। क्या हो जाएगा? बंगाली आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सी एक आस्ट्रिक समूह की है? आस्ट्रिक समूह की है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी खांसी। क्या हो जाएगा? खांसी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गंगा नदी उदाहरण है किसका? गंगा नदी किसका उदाहरण है? तो आपका पूर्ववर्ती अपवाह का है। ऑप्शन आपका 76 का ए उत्तर हो जाएगा। बांग्लादेश में याद रखिएगा, बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है या फिर बांग्लादेश में कौन गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, बांग्लादेश में पद्मा के नाम से गंगा नदी को जाना जाता है। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। बांग्लादेश में प्रवेशोपरांत गंगा नदी कहलाती है, तो अभी मैंने आपको बताया ये पद्मा के नाम से जानी जाती है। 78 का उत्तर आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि गंगा की जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के नीचे लगभग, भूमि सतह के आ, सतह के नीचे लगभग पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा 6000 मीटर तक होती है। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? तो सही आंसर आपका ये हो जाएगा अलकनंदा। क्या हो जाएगा? अलकनंदा आपका सही उत्तर हो जाएगा। उस नदी का नाम बताइए जो केदारनाथ से रुद्र प्रयाग के मध्य बहती है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मंदाकिनी। क्या हो जाएगा? मंदाकिनी आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है, तो 82 का सही आंसर आपका ये हो जाएगा अलकनंदा। याद रखिएगा अलकनंदा आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत की सबसे बड़ी वाह नदी पूछा गया है। भारत की सबसे बड़ी वाह नदी देखा जाए तो आपका गंगा हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर पूछा गया है।
तो सबसे बड़ा शहर पूछा गया है तो 84 का सही आंसर आपका कानपुर हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? गंगा नदी के किनारे देखा जाए तो 85 का आपका यहाँ पे फतेहपुर, भागलपुर, कानपुर, लेकिन उत्तरकाशी यहाँ पे 85 का दिया गया है, सी आपका नहीं है। चलिए आगे देखते हैं कि भागीरथी नदी किसकी, भागीरथी जो नदी है निकलती है कहाँ से? तो ये आपका 86 का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गोमुख से। क्या हो जाएगा? गोमुख आपका सही आंसर 86 का ए हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है, आ, मैदान में है को चिन्हित कीजिए, कौन सा है? तो 87 का सही आंसर आपका सी हो जाएगा, गोमती। क्या हो जाएगा? गोमती उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित नदियों में से कौन एक यमुना की सहायक नदी नहीं है? यमुना की सहायक नदी नहीं है तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी रामगंगा। क्या हो जाएगा? रामगंगा। यमुना नदी का उद्गम स्थान पूछा गया है। यमुना नदी का उद्गम स्थान आपका बंदरपूंछ हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी नदी यमुना नदी से नहीं मिलती है? यमुना नदी से नहीं मिलती है तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सोन। क्या हो जाएगा? सोन आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी गंगा की सहायक नदी उत्तर वाहिनी है? उत्तर वाहिनी है तो सही आंसर आपका सी हो जाएगा सोन। क्या हो जाएगा? सोन आपका सही उत्तर हो जाएगा। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वो आपका है, तो 92 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डी हो जाएगा। ये सभी ब्रह्मपुत्र, सिंधु और आपका सतलज हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मानस नदी, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? मानस नदी जो है किस नदी की उपनदी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्रह्मपुत्र की। क्या हो जाएगा? ब्रह्मपुत्र आपका उत्तर हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? ब्रह्मपुत्र जो नदी है तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो 94 का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सांगपो। क्या हो जाएगा? सांगपो आपका सही उत्तर हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र पूछा गया है। ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र देखा जाए तिब्बत, बांग्लादेश आपका भारत हो जाएगा। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। निम्नलिखित नदियों में से किनके स्रोत बिंदु लगभग एक ही हैं? बिंदु लगभग एक ही है तो आपका ब्रह्मपुत्र और सिंधु हो जाएगा। 96 का उत्तर आपका सी उत्तर हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन सी एक नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? तो देखिए याद रखिएगा डेल्टा का निर्माण आपका कौन सा नहीं करती है तो आपका नर्मदा नदी। क्या हो जाएगा? नर्मदा नदी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है? तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा तापी। क्या हो जाएगा? तापी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जनपद नर्मदा बेसिन का भाग है? नर्मदा बेसिन का भाग है तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए राज नंदगांव हो जाएगा। ऑप्शन आपका 99 का ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम होता है? अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा नर्मदा। क्या हो जाएगा? नर्मदा। तो दोस्तों आप सभी लोग का यहाँ पे सौ क्वेश्चन समाप्त हो गया है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप सौ में से कितना क्वेश्चन सही कर पाए हैं। और हाँ, अगर आप सभी लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दिया कीजिए। और आप कोई भी सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से सुझाव दे सकते हैं। अगर आप सभी लोग चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आप सभी लोग को आगे का जो नोटिफिकेशन मिलेगा वो रेगुलर बेस पे मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।